Hello everyone, welcome to our channel Study Central. Last के कुछ टॉपिक्स में हमने राइटिंग सेक्शन से फॉर्मल लेटर और इनफॉर्मल लेटर कवर किया था। आज के टॉपिक में हम लोग बेसिक ग्रामर पढ़ेंगे, जो स्टार्ट करेंगे, जो मोस्टली हमारे एग्जाम्स में, हर एग्जाम्स में इवन क्वेश्चन आते हैं, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस है। ये बहुत ही ईजी कंसेप्ट है। ये कुछ फॉर्मूला जैसे ही हम समझेंगे आपको इसको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप किसी भी एग्जाम में जाएंगे तो आप ईजिली active voice को पहचान लेंगे कि कौन सी इसकी active voice है। आज की वीडियो में हम active voice को जानेंगे। एक्चुअली दोनों को साथ में पढ़ते हैं तो कंफ्यूजन हो जाता है कि कौन सी एक्टिव में, लेकिन हम सेपरेटली अलग अलग पढ़ेंगे कि एक्चुअल active voice होती क्या है और सेपरेटली पैसिव वॉइस को पढ़ेंगे कि पैसिव वॉइस एक्चुअली होती क्या है। फिर जब दोनों को हम आइडेंटिफाई कर लेंगे कि क्या कैसे, उसके बाद हमें कन्वर्ट करना या आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी होगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं active voice से। एक्टिव और वॉइस नाम से ही पता चल रहा है, जब हम डायरेक्टली किसी से बात करते हैं उसको बोलते हैं active voice. ये बेसिकली क्या होता है, एक सब्जेक्ट रहता है और हमारा इसमें एक वर्ब रहता है। सब्जेक्ट एक्ट करता है अकॉर्डिंग टू the verb, या होने किसी ऑब्जेक्ट पे हम काम करते हैं उस पे। जैसे ही मैं आपको फॉर्मूला बताऊंगी इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे ये काम करता है। Generally active voice non scientific words या सेंटेंस के लिए यूज होती है, जो हम डायरेक्टली बात करते हैं, हम उसमें ज़्यादा साइंटिफिक लैंग्वेज यूज नहीं करते, या फ्रेजेस में जहाँ ज़्यादा साइंटिफिक वर्ड्स नहीं यूज कर सकते डायरेक्टली। अगर मैं एग्जाम्पल दूँ, I am writing, I am going for a movie या we are going for a movie, इसमें फर्स्ट पर्सन रहता है और वो जो काम कर रहा है या कुछ कुछ चीज़ से अगर वो डिनोट कर रहा है उसको हम डायरेक्टली, अगर डायरेक्टली हम बात कर रहे हैं किसी की, तो आप बस इतना याद कीजिए कि डायरेक्टली अगर हम किसी को डिनोट कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं active voice. एक्टिव मतलब डायरेक्ट, ठीक है। तो इसके कुछ बेसिक रूल्स हैं और हम पहले जानते हैं कि इसमें वर्ब का कुछ नाम आता है कि वर्ब पे एक्ट करता है, एक्शन वर्ब रहते हैं इसमें, जो सब्जेक्ट के सब्जेक्ट एक्शन वर्ब के अकॉर्डिंग ही सेंटेंस फ्रेम करते हैं। तो वर्ब का मतलब क्या होता है, वर्ब का दिया है is is the action और state of being in a sentence. जैसे कि पहले बात तो वर्ब से एक्शन बता रहा है, इसका मतलब ये क्लियर है कि अगर कोई एक्शन हो रहा है, या ड्राइंग है, या पेंटिंग है, या सिंगिंग है, या बैटिंग है, बॉलिंग है, जो भी, अगर उसमें एक्शन इन्वॉल्व है तो जो भी एक्शन हो रहा है, इन the sense काम हो रहा है, तो वो हमारा क्या होगा, it it is verb. वो हमारा लिए क्या होगा, वर्ब। या स्टेट ऑफ बीइंग, बीइंग मतलब in past, it was, were, ये जो रहेगा वो स्टेट ऑफ बीइंग है। जैसे कि फॉर एग्जांपल है उसका, you were you were a great singer, ठीक है, you were a great singer. Were मतलब स्टेट ऑफ बीइंग, तुम थे, तुम हो या तुम होने वाले हो, वो स्टेट ऑफ बीइंग को हम लोग वर्ब में डिनोट करते हैं। वर्ब तो अगर एक स्टेट ऑफ बीइंग बोलेंगे और दूसरा क्या बोलेंगे, is the action, जो भी एक्शन हो रहा है या स्टेट ऑफ बीइंग को हम लोग डिनोट करते हैं एज अ वर्ब। अब आते हैं वर्ब हम समझ ले क्योंकि इसमें बहुत जगह यूज हुआ है, तो आपको पहले ये जानना जरूरी था कि वर्ब होता क्या है। अब देखते हैं कि active voice क्या होती है। In most English sentences with Action verb. Action verb मतलब कुछ काम हो रहा है। The subject performs the action denoted by the verb. Subject क्या करता है? Performs the action denoted by, denote किससे करते हैं हम? वर्ब से। जैसे कि example, John painted the fence. उसके बाद नेक्स्ट है the leopard chase the antelope. अब क्या दिया है? सब्जेक्ट ये है हमारा सब्जेक्ट और active verb, subject active verb दोनों मिलके क्या बन रहे हैं? वर्ब बन रहा है। ये बहुत इजी है। इसका फॉर्मूला रहता है subject plus action verb, action verb जो हमने पढ़ा था, वर्ब का मतलब ये है प्लस ऑब्जेक्ट। इसमें सब्जेक्ट क्या है? आई, जैसे कि मैंने बताया था आई। फिर उसके बाद एक्शन, एक्शन ड्रॉ कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, सिंग कर रहे हैं, ये सब क्या होते हैं? हमारे एक्शन होते हैं। उसके बाद स्केच, स्केच जो है वो हमारा क्या है? ऑब्जेक्ट है। जो स्केच है वो क्या है हमारा? ऑब्जेक्ट। तो ये बहुत ही इजी है। जैसे कि इसमें हम किसके बारे में बात करें? लियोपार्ड के बारे में बात कर रहे हैं, इसका वो क्या है? हमारा सब्जेक्ट है और ये एक्टिव वर्ब है। चेस्ड बता रहा है, चेस्ड का मतलब कुछ काम हो रहा है ना, क्या बोल रहा है? Is the action, मतलब कुछ काम हो रहा है, एक्शन इन्वॉल्व है, उसको बोल रहे हैं ये चेस्ट। और ये हमारा क्या हो जाएगा? ये ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो इसका फॉर्मूला कैसे हुआ? सब्जेक्ट, सब्जेक्ट, देखो यहाँ पे द है, यहाँ आई है, ये सब्जेक्ट है, ठीक है, the leopard, आई, ये सब्जेक्ट है, ये एक्शन है, एक्शन वर्ब है, उसके बाद ऑब्जेक्ट है। अब आपको अगर बोलेगा कि identify the object from the above sentence, किसी भी सेंटेंस में आपको देंगे, आप ऑब्जेक्ट पहले आइडेंटिफाई कर लेंगे, सब्जेक्ट बोलेंगे तो किससे रिलेटेड हम बात कर रहे हैं, सब्जेक्ट क्या है वो हमारा सब्जेक्ट। और स्टार्टिंग में अगर कुछ एक्शन होगा या ड्राइंग या पेंटिंग या डांसिंग कुछ भी आएगा, वो हमारा किस में आएगा? एक्शन वर्ब में। वर्ब का दो मैंने मतलब बताया था, स्टेट ऑफ बीइंग। अगर कहीं पे वर लिखा रहेगा तो वो भी हमारा एक active voice ही है, तो आप ये मत कंफ्यूज होना कि उसमें तो एक्शन नहीं, उसमें वर लिखा है, लेकिन नहीं, वर्ब को हम लोग दो में लेते हैं, एक पहला स्टेट ऑफ बीइंग लेते हैं और दूसरा क्या लेते हैं? एक्शन लेते हैं। इसमें स्टेट ऑफ बीइंग तो ये एग्जाम्पल है, you were a great singer, तो ये स्टेट ऑफ बीइंग में अगर वर इन्वॉल्व है तो वो हमारा क्या रहेगा? वो भी हमारी active voice रहेगी और उसमें भी क्या है, ये एक वर्ब है, ठीक है। तो ये बहुत ही इजी है active voice. अब आप बहुत सारे sentence, at least five sentence आप फ्रेम करिए। फ्रेम करने के बाद आइडेंटिफाई कीजिए कि इसमें क्या सब्जेक्ट है, क्या ऑब्जेक्ट है, वर्ब है। वर्ब का मतलब आपको समझ में आ गया होगा, और क्या हमारा ऑब्जेक्ट है। और ये एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट रहते हैं। इसके तीन चार एग्जाम्पल्स अब अगर आप लिखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि active voice होती क्या है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम, अब आगे पढ़ेंगे हम लोग पैसिव वॉइस, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.